Hello everyone, welcome to my YouTube channel Ashish Academy. Dear, in this video I am going to tell you multiple choice question from Forest Our Life. Dear, if you are new on my channel, please subscribe my channel for new video update.
First देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है। Which of the following is influenced by forests. ठीक है, चलिए इसको देख लेते हैं कौन सा है जो फॉरेस्ट के द्वारा इन्फ्लुएंस्ड होता है। Option A temperature, option B climate, C क्या है एनिमल्स, डी क्या है आपका ऑल ऑफ these. तो क्या होगा, which of the following is influenced by forests, क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा D, that means all of these. Okay students, question number second की बात करते हैं। Which of the following is a forest plant. ठीक है, फॉरेस्ट प्लांट बताना है। चलिए देखिए, ऑप्शन ए शीशम, बी क्या होगा, बी क्या इन्होंने बताया नीम, सी देख लेते हैं, सी क्या बताया है बैम्बू, डी क्या बताया है ऑल ऑफ these. तो क्या होगा, which of the following is a forest plant, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑल ऑफ these, सारे जो हैं आपके फॉरेस्ट प्लांट हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। The branchy part of a tree above the stem is called, stem is called क्या होगा, चलिए देख लेते हैं। A leaves, B crown, C, C देख लेते हैं, सी इन्होंने बताया कि सैपलिंग्स, डी कैनोपी। तो क्या होगा, the branchy part of the tree above the stem is called, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका क्राउन। ठीक है, जो बी ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। Name the organisms on which all animals depend for food. A option A humans, B plants, C, C देख लेते हैं, सी इन्होंने बताया कि इंसेक्ट्स, डी क्या बताया है क्रॉप्स। Uh, तो क्या होगा, name the organism on which all animals depend for food, तो होगा आपका B, that means plants. Okay students, समझ में आया। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। Decomposers convert the dead plants and animals into, क्या होगा, decomposers convert the dead plants and animal into A humus, B oxygen, C, C देख लेते हैं, सी इन्होंने बताया लीटर, सॉरी लीटर और डी फर्टिलाइजर्स। तो क्या होगा, decomposers convert the dead plants and animal into, तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा ह्यूमस। ठीक है, तो ए ऑप्शन होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। What are known as a green lungs. ठीक है, ग्रीन लंग्स किसको आ, किसको जाना जाता है, A forests, B grasshopper, सी, सी देख लेते हैं, C rivers, D all of these. तो क्या होगा? What are known as green lungs, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका फॉरेस्ट, मतलब जंगल को कहा जाता है। जो ए होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। Which of the following can, uh, sorry, which of the following we can get from forests, ठीक है, जंगल से प्राप्त करते हैं, कौन सा है? A food, B shelter, C, C, uh, fibre, D all of these. तो क्या होगा? Which of the following we can get from forests, क्या होगा? ऑप्शन डी बिल्कुल होगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दैट मीन फूड भी, शेल्टर भी और फाइबर जो है हम कहाँ से गेट करते हैं? जंगल से, ठीक है। एट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following is an animal product, इसमें कौन सा है एनिमल प्रोडक्ट का एग्जाम्पल है? A rubber, B, cat, cat केचू, देखिए, सी क्या है गम, और डी जो होगा आपका हनी। क्या होगा? Which of the following is an example animal product, तो इसका बी ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दैट मीन्स हनी जो है वो कौन सा प्रोडक्ट है? वो एक एनिमल प्रोडक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं। Things that is not obtain from the wood is, ठीक है, कौन से थिंग्स हैं जो भी वुड से ऑब्टेन नहीं होती हैं? A paper, B thermocol, C, C देख लेते हैं, सी क्या है? मैच स्टिक, डी पॉलीवुड। क्या होगा? Thing that is not obtain from the woods, wood is option A, B जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, that means thermocol. Question number ten की बात करते हैं। Deforestation will lead to decrease in A soil erosion, B rainfall, C, C देख लेते हैं, सी क्या बताया इन्होंने कि डॉट, डी ग्लोबल वार्मिंग। क्या होगा? Deforestation will lead to decrease in, इसका बहुत सही जवाब हो जाएगा आपका ड्रॉट, मतलब कि डिफॉरेस्टेशन करेंगे तो क्या होगा? सूखा पड़ जाएगा। सबसे ज़्यादा जो है डिक्रीजेस किसकी होगी? सूखा पड़ेगा। दैट मीन सी ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं, इलेवन देख लेते हैं। Which of the following form the lower most layer of forest, ठीक है, A tall tree, B herbs, B क्या होगा? Herbs, C shrubs, D none of these. तो क्या होगा? Which of the following form the lower most layer of forest, तो इसका हो जाएगा B, that means herbs. Question number twelve की बात करते हैं। The first link in all food chains is, जो फर्स्ट लिंक होती है फूड चेन में वो कौन सी होती है? A herbivores, B carnivores, C सी क्या होगा? C green plants, D none of these. तो क्या होगा? The first link in all food chain is, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका option C, that means green plants. ठीक है, तो 12 में क्या हो जाएगा? ग्रीन प्लांट्स, सी ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं, which of the following products is not obtain from a forest. ठीक है, कौन से जो प्रोडक्ट हैं फॉरेस्ट से गेट नहीं किया जाता है? ए हनी, बी, अच्छा ये रिपीट हो गया है क्वेश्चन, कैट कैचू, देखिए कैचू होगा, सॉरी कैचू है, सी गम, डी वीट। तो क्या होगा? Which of the following product not obtain from the from a forest, तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका वीट, गेहूँ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 की बात करते हैं, which of the following है द strongest stem. सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट स्टेम किसका होता है? सबसे मजबूत तना किसका होता है? A a tree, B a creeper, C C a climber, D a bush. क्या होगा? Which of the following has the strongest stem, तो करेक्ट होगा क्या होगा आपका? A, that means a tree. ठीक है, तो 14 में हो जाएगा आपका tree, that means A option जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 की बात करते हैं, decomposers convert the, convert the dead plants and animal tissues into. तो डिकम्पोजर्स होते हैं तो क्या करते हैं? ए क्ले, बी इनऑर्गेनिक डेब्रिस, ठीक है, सी, सी देख लेते हैं, सी इन्होंने बताया कि ह्यूमस, ऑप्शन डी सॉइल। क्या होगा? The decomposers convert the dead plants animal tissues into, तो जो सी होगा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं, the series of eaten and being eaten is called. ठीक है, the series of eaten and being eaten is called a A food chain, B food web, C, C देखते हैं, सी क्या बताया इन्होंने? सी इन्होंने बताया कि फूड सीरीज, और डी जो बताया इन्होंने कि फूड हब। तो क्या होगा? The series of eaten and being eaten is called, तो इसका हो जाएगा A, that means food chain, खाद्य श्रृंखला जिसको कहते हैं। तो 16 में हो जाएगा आपका food chain. Fill in the blanks देख लेते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स को देख लेते हैं, बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? Forest are known as the of the earth. तो फॉरेस्ट को क्या कहा जाता है? तो फॉरेस्ट को पृथ्वी का क्या कहा जाता है? लंग्स। ठीक है, क्या कहा जाता है? लंग्स मतलब फेफड़ा कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। Micro micro organisms which convert dead and decaying plants and animals into Humus are called, तो क्या होगा इसको बताना है। तो सेकंड में हो जाएगा आपका डिकम्पोजर्स होते हैं। जो डिकम्पोजर्स का काम होते हैं वो डेड और डिकेइंग प्लांट्स को कन्वर्ट कर देते हैं ह्यूमस में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। Forest protect the from erosion, ठीक है, क्या ये प्रोटेक्ट करते हैं? तो बहुत आसान, इसमें क्या करते हैं वो सॉइल को इरोज, सॉइल इरोजन को प्रोटेक्ट करते हैं। ठीक है, तो थर्ड में हो जाएगा आपका सॉइल, मिट्टी को। क्वेश्चन फोर की बात करते हैं। The presence of ensures that the nutrients from dead and decaying organisms are present in soil, क्या होगा? तो इसका सही जवाब इसमें हो जाएगा आपका ह्यूमस। ठीक है, तो फोर में हो जाएगा आपका ह्यूमस। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आया? बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। चलिए हम आगे देख लेते हैं। बहुत अच्छे से आप देख रहे हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए थॉट देख लेते हैं। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते, हासिल उन्हीं उन्हीं उन्हें ही होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते हैं। तो अपने वक्त और हालात पर आपको रोना नहीं है, आपको पढ़ाई करना है और अपने अंदर जज्बा पैदा।
Thank you for watching the video. If this video helped you, please hit the like button. Do share the video with others so they can learn from this topic. Do subscribe my channel for regular video update. Again, thank you so much. Jai Hind.